Once again दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने educational platform trade with AK पे। जी हाँ दोस्तों, डेली एनालिसिस के तहत आज इलेवेंथ ऑफ September को मार्केट की दशा और दिशा क्या हो सकती है, ये वीडियो आपके सामने मैं बहुत ही कम समय के लिए इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूं। और ध्यान दीजिएगा फ्रेंड, अभी तक हमने जितनी भी डेली एनालिसिस की हमारी एक्यूरेसी आप पूरे वीडियो को जाके चेक कर सकते हैं, 90% प्लस हम जो डायरेक्शन मार्केट को दिखाते हैं या जो हम मार्केट को प्रिडिक्ट करते हैं, मार्केट उसी डायरेक्शन में जाता है। तो फ्रेंड आपको बता दूं, 90% प्लस अगर आप ट्रेडिंग की एक्यूरेसी चाहते हैं या आप चाहते हैं कि मार्केट के आज मूवमेंट क्या होगा, तो फ्रेंड ये चैनल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने सब्सक्राइब किया तो नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। अगर दोनों काम आपने कर रखे हैं फ्रेंड, तो इसे अपने कम्युनिटी में या स्प्रेड कीजिए ताकि आपके साथ आपके जो दोस्त हैं, आपके जो फ्रेंड सर्कल है फ्रेंड, वो भी इन चीजों का लाभ उठा सके। मैं आपको बता दूं फ्रेंड, Trade with AK एक एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है जो एवरी ट्यूसडे और every Thursday free live session करता है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से फ्रेंड 7 PM to 8 PM के बीच में। ये जो हमारा फ्री लाइव सेशन होता है फ्रेंड, ये हमारा ट्रेड का एप्लीकेशन है, Trade with AK नाम का हमारा ऐप है फ्रेंड, जहां से ये हम आपको लाइव देते हैं। जैसे कि फ्रेंड कल ट्यूसडे था, कल हमने छह ट्रेड्स ली थी, छह में से सिर्फ दो ट्रेड हमारी एक पिप्स की वजह से एग्जीक्यूट नहीं हुई, बाकी की चारों ट्रेड्स ने हमें बहुत अच्छे प्रॉफिट दिया फ्रेंड। हमने तकरीबन तकरीबन 300 पिप्स का प्रॉफिट एक घंटे की ट्रेडिंग के अंदर बुक किया। तो आप चाहते हैं फ्रेंड ऐसे फ्री लाइव सेशन जिसके लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना है, सिर्फ आपको एवरी ट्यूसडे और थर्सडे Trade with AK का एप्लीकेशन ऑन करना है और फ्री लाइव सेशंस पे आप लाइव ट्रेड कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड आपको हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। अगर आपके पास एंड्रॉइड फोन है तो यहाँ पे एंड्रॉइड फोन का लिंक दे रखा है जिससे आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। आईफोन होल्डर है तो यहाँ पे आईफोन होल्डर होल्डर्स के लिए भी लिंक दे रखा है जहां से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं फ्रेंड, September महीने में हमारे तीन बहुत शानदार कोर्स आ रहे हैं जिसमें आप मेरे साथ पर्सनली बैठकर मार्केट को सीखेंगे और मार्केट की हर मोमेंट्स को आप कैच कर सकते हैं। तो अगर आप फिजिकल लर्निंग करना चाहते हैं फ्रेंड, तो फेस टू फेस मेरे ऑफिस में पुणे के अंदर आप पांच घंटे डेली मेरे साथ बैठेंगे और Offline Class कर सकते हैं। इसकी इंफॉर्मेशन के लिए फ्रेंड यहाँ पे लिंक दे रखी है, आप इस लिंक पे जाके अपने आप को रजिस्टर्ड करें। हमारी टीम आपको कॉल करके इसके बारे में इंफॉर्मेशन शेयर करेगी। अगर आप पर्सनल मेंटरशिप देख रहे हैं फ्रेंड, ट्रेडिंग बहुत दिनों से कर रहे हैं बट आप प्रॉफिट नहीं बना पा रहे हैं, तो आपको पर्सनल मेंटरशिप जरूर करनी चाहिए फ्रेंड, क्योंकि किसी ने खूब कहा है कि सफलता अगर बड़ी सफलता चाहिए तो उसके लिए एक मेंटर होना जरूरी है। तो पर्सनल मेंटरशिप प्रोग्राम भी इसी महीने ट्वेंटी ऑफ September को लॉन्च हो रहा है फ्रेंड, तो आप इस लिंक पे जाकर भी अपनी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। बेसिक एडवांस अगर आप करना चाहते हैं, ट्रेडिंग में नए हैं फ्रेंड, तो बेसिक टू एडवांस की लिंक भी दे रखी है जिसपे आप जाकर यहाँ पे क्लिक करके एनालिसिस हमारे सेशंस को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, आपसे ज्यादा समय नहीं लेते हुए मैं आपको सीधा ले चलता हूं पहले इकोनॉमिक कैलेंडर पे। आज क्योंकि फ्रेंड मार्केट में बहुत बड़ी खबरें हैं जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से शाम को छह बजे होने वाली हैं, और ये खबर यूनाइटेड स्टेट डॉलर में कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की डाटा है फ्रेंड। ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स महंगाई से रिलेटेड डाटा है, इन्फ्लेशन से रिलेटेड डाटा है, जो डिफाइन करेगा कि एटीन्थ ऑफ September को जो United State dollar interest rate को कम करेगा या नहीं करेगा, ये आज की न्यूज पे डिपेंड करता है फ्रेंड। तो देखते हैं आज इलेवेंथ ऑफ September को मार्केट का सिनेरियो क्या होने के चांसेस हैं। तो let's start from dollar index friend. तो मैं आपको बता दूं, ये मैं जब एनालिसिस कर रहा हूं वहां से डॉलर ने अभी तक नीचे थर्टीन पिप्स की मूवमेंट दे दी है फ्रेंड। मेरा मानना है कि आज पूरे दिन में आपको डॉलर इंडेक्स नेगेटिव मिलेगा। इसके रीजन क्या है फ्रेंड? तो इसके कुछ फंडामेंटल रीजंस हैं। फंडामेंटल रीजंस में मैंने जितने भी वेबसाइट्स पढ़े, आप अगर आपने मेरा अभी तक वीडियो नहीं देखा होगा फ्रेंड, तो मैंने सीपीआई का आज ही एक वीडियो दिया है कि आज सीपीआई की न्यूज क्या होने वाली है। तो फ्रेंड मेरा मानना है कि डॉलर इंडेक्स आज दिन भर नेगेटिव ट्रेंड में रहेगा। ये छोटा मोटा करेक्शन यहाँ पे optimal trading entry and bullish fair value gap से ले सकता है। नीचे सेल साइड लिक्विडिटी का जोन रखा है फ्रेंड। तो अगर यूनाइटेड स्टेट डॉलर के लिए आज की खबर शाम को नेगेटिव रहती है तो फिर ये इससे भी नीचे की तरफ और डॉलर जो है फ्रेंड गिर जाएगा। और अगर आज, अ, न्यूज आने से पहले तक का सिनेरियो मैं देखता हूं तो मेरा मानना है डॉलर अभी जो वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं फ्रेंड 101.42 पे है और यहां से 101.14 के आसपास ये बेरिश रह सकता है। यूनाइटेड स्टेट डॉलर अगर सीपीआई में पॉजिटिव आता है फ्रेंड, तो ये मेरा जो ब्लैक वाला पाथ है ये पाथ आप फॉलो करेंगे। अभी डॉलर इंडेक्स नेगेटिव रहेगा फ्रेंड, फिर ये छोटा मोटा करेक्शन करेगा। ओवरऑल सीपीआई से पहले डॉलर इंडेक्स साइडवेज आपको दिखाई देगा। और अगर डॉलर इंडेक्स के लिए न्यूज पॉजिटिव आती है फ्रेंड, तो यहां से मार्केट एक बुलिश डायरेक्शन में जाता हुआ आपको मिल जाएगा। आई एम सॉरी, अगर न्यूज डॉलर इंडेक्स की पॉजिटिव आती है तो ये बुलिश रहेगा और अगर नेगेटिव आती है तो ये बेयरिश होने के चांसेस बनते हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं कि अगर आप यूरो यूएसडी के ट्रेडर हैं तो आपको आज क्या करना चाहिए। मेरा मानना है कि यूरो यूएसडी जो है फ्रेंड आज बुलिश मोमेंटम में रहेगा। ये सीपीआई से पहले का न्यूज है, फंडामेंटल में कुछ भी हो सकता है फ्रेंड। तो अगर आप, अ, यूरो यूएसडी के ट्रेडर हैं फ्रेंड, तो मेरा मानना है कि जैसे मैंने ये एनालिसिस की थी फ्रेंड, तो यहाँ फेयर वैल्यू गैप से मार्केट ने बुलिश बुल रन देना शुरू किया है। तो अभी जो यूरो यूएसडी का पहला टारगेट होगा फ्रेंड वो होगा 1.1053 पे। यहाँ पे ला-, एक लिक्विडिटी ग्रैब जोन बन रहा है फ्रेंड, जहां से लिक्विडिटी ग्रैब करके मार्केट छोटा सा करेक्शन नीचे दे सकता है और इसके बाद ये ऊपर की तरफ फेयर वैल्यू गैप का जो लेवल है फ्रेंड, यानी कि 1.1072, ये लेवल तक भी आपको न्यूज से पहले दिखाई देगा। अगर न्यूज यूनाइटेड स्टेट डॉलर के लिए नेगेटिव रहती है फ्रेंड, तो यूरो यूएसडी यहाँ पे आपको और भी बुल रन करता हुआ ऊपर की तरफ मिल जाएगा। बट अगर यूएसडी पॉजिटिव रहा फ्रेंड, तो ये वो मैंने जो सर्कल ड्रॉ किया है ये टर्निंग पॉइंट है मार्केट का, यहां से यूरो यूएसडी आपको सेलिंग में जाते हुए मिल जाएगी।
तो हमने देखा फ्रेंड कि यूरो यूएसडी का जो ओवरऑल मोमेंटम है आज बुलिश है, बट न्यूज में ये मोमेंटम चेंज हो सकता है। जीबीपी यूएसडी में अगर मैं आपको लेके चलूं फ्रेंड तो सेम यूरो यूएसडी की तरह जीबीपी यूएसडी का जो मोमेंटम फ्रेंड, ये मेरी एनालिसिस जब मैंने की थी तब मार्केट था ऑलमोस्ट 3087 पे और अभी 3097 पे पहुंचा है। 7 पिप्स की मूवमेंट बुलिश डायरेक्शन में ले लिए फ्रेंड। ऊपर की तरफ यहाँ पे आप इक्वल हाई देख रहे हो, या लिक्विडिटी जोन है, इसके ऊपर friend bearish fair value gap है, ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्रीज है, ऑर्डर ब्लॉक्स है। तो ओवरऑल जो जीबीपी का मोमेंटम बन रहा है वो इस वक्त बुलिश मोमेंटम है। न्यूज आने से पहले फ्रेंड ये बुलिश हो सकता है। अगर यूनाइटेड स्टेट डॉलर पॉजिटिव रहा तो जीबीपी में आप एक अच्छी सेलिंग की ट्रेड देखोगे फ्रेंड, ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्री या ऑर्डर ब्लॉक से ये नीचे आ जाएगा। बट अगर न्यूज यूएसडी के लिए नेगेटिव रही फ्रेंड तो जीबीपी फिर इससे अपने हाई लेवल को ब्रेक करके ऊपर की तरफ जा सकता है। तो ओवरऑल न्यूज से पहले मोमेंटम जीबीपी का बुलिश है फ्रेंड, न्यूज के बाद डायरेक्शन क्या है मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको यूएसडी जेपीवाई में ले चलता हूं फ्रेंड, क्योंकि आप में से बहुत सारे ट्रेडर यूएसडी जेपीवाई को ट्रेड करते हैं। तो यूएसडी जेपीवाई का ओवरऑल जो मोमेंटम चल रहा है फ्रेंड वो बियरिश ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में ही रहेगा। और मेरा मानना है कि ये देखिए एक इंड्यूसमेंट लेवल था फ्रेंड जिसके नीचे मार्केट आ गया है, तो इंड्यूसमेंट लेवल के ठीक नीचे एक बुलिश फेयर वैल्यू गैप भी आप देख रहे हो और उसके नीचे एक ऑर्डर ब्लॉक का जोन भी है। तो यूएसडी जेपीवाई जो रहेगा फ्रेंड वो फर्स्ट हाफ में आपको सेलिंग में मिलेगा और अगर न्यूज में यूएसडी पॉजिटिव होती है तो फिर ये यहाँ से एक बुल रन ले सकता है। बट मुझे लगता है फ्रेंड अगर न्यूज नेगेटिव ही रही तो फिर यूएसडी जेपीवाई का और भी नीचे जाना लगभग तय है और 139.500 का जो लेवल है ये लेवल तक यूएसडी जेपीवाई बियरिश रहेगा। तो न्यूज से पहले फ्रेंड यूएसडी जेपीवाई का ट्रेंड बियरिश है, आज इसका मोमेंटम सेलिंग का होगा और न्यूज में जो होगा वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अब अगर आप गोल्ड पे ट्रेड करते हैं फ्रेंड तो गोल्ड का भी देख लेते हैं क्या होगा। मेरा मानना है गोल्ड जो रहेगा फ्रेंड वो फर्स्ट हाफ में आपको बुलिश मोमेंटम को मेंटेन करेगा, बट बहुत ज्यादा मूव्स आज गोल्ड में नहीं मिलेगी क्योंकि सीपीआई एक इंपॉर्टेंट डाटा है फ्रेंड, तो इन्वेस्टर जो न्यूज से पहले बड़ा फंड इन्वेस्ट नहीं करेंगे। तो मैं यहाँ पे यही कह सकता हूँ कि गोल्ड जो है वो थोड़ा सा साइडवेज मोमेंटम आज दिन भर मेंटेन करेगा, बट ओवरऑल जो ट्रेंड रहेगा इसका वो बुलिश रहेगा। जब मैंने ये एनालिसिस किया फ्रेंड तब मैंने देखा कि यहाँ पे एक ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्री आ रही है लोअर टाइम फ्रेम पे और साथ ही साथ एक ट्रेंड लाइन आ रहा है जिसकी वजह से गोल्ड जो है बुलिश मूवमेंट करेगा। ऊपर फ्रैक्टल है फ्रेंड, एक इंपॉर्टेंट की लेवल है और साथ ही साथ लिक्विडिटी ग्रैब एरिया है जो कि 2531 के आसपास बनता हुआ नजर आता है। सो यहाँ आपको ध्यान रखना है कि गोल्ड फर्स्ट हाफ में बुलिश ही रहेगा और अगर यूनाइटेड स्टेट डॉलर पॉजिटिव होता है फ्रेंड तो 25, 30, 32 से गोल्ड आपको बेरिश जाता हुआ नजर आएगा, फिर ये एक बार और डाउन ट्रेंड में जाएगा और 2500 का जो लेवल है यहां तक ये चले जाएगा। लेकिन अगर डॉलर इंडेक्स नेगेटिव होता है फ्रेंड तो आज आप देखिए गोल्ड जो है अपने पिछले जितने भी हाईज इसने बनाए फ्रेंड, इसका हाई था 2531, ये आज इस हाई को ब्रेक कर देगा अगर डॉलर इंडेक्स नेगेटिव रहता है। और ऊपर की तरफ इसका जो लेवल बनता है फ्रेंड 2556 का लेवल जो है ये इस लेवल को न्यूज में टच कर सकता है। तो अब मैं आपको ले चलता हूं एक बार सिल्वर पे फ्रेंड, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग सिल्वर पे भी ट्रेड करते हैं। सिल्वर का भी मोमेंटम सेम रहेगा फ्रेंड। सिल्वर जो है बहुत हद तक अभी आपको साइडवेज मिलेगा क्योंकि गोल्ड भी साइडवेज है। इसके ऊपर एक देखेगा फ्रेंड इक्वल हाई बना है, यानी कि लिक्विडिटी जोन है, ऊपर ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्री है। तो मेरा मानना है कि न्यूज से पहले सिल्वर बुलिश रहेगा और इस ऑप्टिमल ट्रेडिंग एंट्री से सिल्वर थोड़ा डाउनवर्ड जा सकता है। अगर news friend United State dollar के लिए पॉजिटिव आती है तो सिल्वर जो है फ्रेंड एक यहां से 28,705 से एक अच्छी सेलिंग देखी जा सकती है और नीचे की तरफ ऑर्डर ब्लॉक का ये जो जोन है फ्रेंड, या नीचे जो सेल साइड लिक्विडिटी का जोन है 27.690 के लेवल तक भी ये जानते हुए मिल जाएगा। बट अगर डॉलर इंडेक्स फ्रेंड नेगेटिव आता है तो फिर सिल्वर अपने ऊपर जो बाय साइड लिक्विडिटी का जोन है 29.120 पे फ्रेंड, इस लेवल को भी ब्रेक करता हुआ जरूर आपको मिलेगा। तो मैं आपको ओवरऑल बता दूं, सिल्वर का जो फर्स्ट हाफ होगा वो बुलिश होगा फ्रेंड, रेस्ट डिपेंड करता है कि न्यूज किस डायरेक्शन में जाती है। मैं आपको ले चलता हूं फ्रेंड बीटीसी यूएसडी। बीटीसी यूएसडी को मैंने जैसे कल भी बताया था, परसों भी बताया था फ्रेंड, ये अपने अप ट्रेंड को कंटिन्यू करेगा। आज भी मैं आपको बता दूं बीटीसी जो है अपने अप ट्रेंड को कंटिन्यू करने की प्रोबेबिलिटी बनती है। मेरा मानना है फ्रेंड कि बीटीसी यहाँ से एक छोटा करेक्शन करेगा। ट्रेंड लाइन है, यहाँ पे फिबोनाची के लेवल्स हैं, फेयर वैल्यू गैप्स भी बन रहे हैं, optimal trading entry and buy side liquidity का जोन भी है फ्रेंड। तो ये कुल मिलाकर यहाँ से फर्स्ट हाफ में ये बीटीसी आपको पॉजिटिव नजर आएगा फ्रेंड, बुलिश रहेगा। ऊपर की तरफ लिक्विडिटी ग्रैब एरिया और ऑर्डर ब्लॉक है फ्रेंड, यहां से इसके बेरिश होने का मोमेंटम बनता है। अगर यूनाइटेड स्टेट डॉलर नेगेटिव आता है फ्रेंड तो फिर बीटीसी आज अपना प्रीवियस जो हाई लेवल है फ्रेंड, ये हाई लेवल को ब्रेक करता हुआ आपको मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बीटीसी जो है 59,800 के लेवल पे जा सकता है अगर डॉलर नेगेटिव आता है। बट अगर डॉलर पॉजिटिव आ जाता है फ्रेंड तो फिर बीटीसी के लिए आज सर्वाइवल करना थोड़ा मुश्किल होगा और नीचे की तरफ ये 54,820 के लेवल पे भी आ सकता है। तो मैं आपको एक बार फिर से बता दूं फ्रेंड, जितने भी एनालिसिस है ये सब टेक्निकल बेस्ड एनालिसिस है, ये हमारे अपने पर्सनल व्यू है। We do not मतलब हम आपको कंसीडर नहीं कर रहे कि आप इस पे कोई भी इन्वेस्टमेंट का डिसीजन लें, सिर्फ ये एजुकेशन पर्पस के लिए वीडियो बनाई जा रही है। और एक बार फिर से बता दो फ्रेंड, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि डेली एनालिसिस आपके लिए ट्रेडिंग में बहुत ज्यादा हेल्पफुल होती है और आपको मार्केट के डायरेक्शन को आइडेंटिफाई करने में बहुत हेल्प मिलती है। तो एक बार फिर से बता दो फ्रेंड, Trade with AK अपने सारे क्लाइंट्स के लिए एवरी ट्यूसडे और थर्सडे फ्री लाइव सेशंस करता है, जिसके लिए आपको हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। और अगर आप इस कोर्स को फॉरेक्स को पूरी तरीके से ग्रैब करना चाहते हैं फ्रेंड, अगर आप चाहते हैं कि इसके अंदर करियर बनाया जाए, तो आप यहाँ पे दी गई लिंक्स को जरूर क्लिक करें और इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरे साथ बने रहने के लिए friend thank you so much. CPI की न्यूज पे संभल के ट्रेड कीजिएगा फ्रेंड। मिलता हूं कल सुबह नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना पूरा ख्याल रखेंगे and happy trading friends. Thank you so much.